Hello everyone, welcome and welcome back to the channel. मैं हूं शिखा एंड आप देख रहे हैं shikhakibagiya एंड ब्लॉग। तो चलिए आज का वीडियो कर लेते हैं हम स्टार्ट। तो आज का वीडियो थोड़ा सा री स्टाइल कहना चाहिए, साड़ी री स्टाइल पर है मेरा ये वीडियो। और बहुत दिनों से मैं सोच रही थी कुछ इस तरह की वीडियोस आप लोगों के साथ शेयर करूं, तो आज फाइनली मैंने ये वीडियो बनाया और आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो ये जो भी मैंने आज साड़ियाँ इसमें पहनी हुई है ना, वो सारी मेरी पुरानी साड़ियाँ हैं और चार से पाँच साल पहले की मेरी ये साड़ियाँ हैं, तो नई कोई भी नहीं है। तो इसे हम कैसे रीस्टाइल करें, हम उन्हीं ब्लाउज़ों को ना पहनकर जो, क्योंकि जितनी भी मेरी साड़ियाँ उन सबके मैंने ब्लाउज़ बनवाए हुए हैं, क्योंकि चार से पाँच साल पहले इतना मतलब मैंने नहीं सोचा था और सबके मैं जो भी साड़ियाँ आती थी सबके ब्लाउज़ में बनवाती थी, तो ब्लाउज़ सबके हैं। लेकिन अब मैं उन्हें उन ब्लाउज़ों के अलावा भी कुछ और चीज़ों के साथ पहनती हूँ, कुछ नए कलर के ब्लाउज़ या क्रॉप टॉप या पेबलम टॉप, इनके साथ भी मैं उन्हें पहनती हूँ। तो चलिए इसी पे आज का मेरा ये वीडियो है। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा चैनल को एंड कमेंट भी करिएगा कि आपको और क्या देखना है या आप इस तरह की वीडियोस मेरे चैनल पर देखना चाहती हैं, तो मैं ज़रूर और भी इस तरह की वीडियोस बनाऊंगी। और बेल बटन को प्रेस करिएगा ताकि मेरी सारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत आप लोगों तक पहुंच जाए जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूं। तो चलिए वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट।
तो मैंने जो फर्स्ट साड़ी पहनी है ये एक येलो साड़ी है और इसमें गोल्डन बॉर्डर है। तो इसका ब्लाउज़ भी बिल्कुल सेम ऐसा ही है, बिल्कुल इसी तरीके का है। तो इसके साथ मैंने ये जो टॉप पहना हुआ है ये मैंने अपनी शादी की बनारसी साड़ी से बनवाया हुआ है। मेरी साड़ी पूरी ख़राब हो चुकी थी तो मैंने उसके पल्ले से मैंने ये टॉप बनवाया हुआ है और ये बहुत ही बढ़िया लगता है। तो देखिए मैंने इसे इस ब्लू साड़ी के साथ भी पहना है और ये मैंने अभी अभी मैंने मीशो से ये साड़ी परचेस करी थी, तो मैंने इसको भी इसी वीडियो में ऐड किया है। तो मैंने एक दिन और ये साड़ी पहनी हुई थी, उसका मैंने ये वीडियो बनाया था। तो दोनों ही कलर के साथ बहुत ही अच्छा लग रहा है ये और बिल्कुल मिक्स मैच हो रहा है कि हम पुरानी अपनी साड़ियों को कैसे रीस्टाइल दोबारा से करें। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है और बहुत बहुत सारे कलर इस तरह से हम मिक्स मैच करके पहन सकते हैं। तो उसके बाद जो मैंने ये सेकंड साड़ी पहनी है ये मेरी पिंक कलर में, रानी कलर में ये साड़ी है। और ये भी जो मेरा मैंने जो ये टॉप बनवाया है ये मेरे पास एक दुपट्टा था, तो दुपट्टा मैंने काफ़ी ज़्यादा यूज़ कर लिया था और उसके बाद मुझे समझ नहीं आ रहा था कि क्या करूं, तो मैंने उसका भी इस तरीके से ये टॉप बनवाया हुआ है और इस साड़ी के साथ मैं इसे पहनती हूँ। तो मैंने एक दो बार इसे और भी कैरी किया है। इसे मैंने पूरा पीछे से पैक रखा है, पीछे मैंने चैन लगवाई है, चाहे तो हम पीछे गले में कुछ डिज़ाइन डलवा सकते हैं। तो ये मैंने फ़र्स्ट बनवाया था, इसलिए उस समय मुझे इतना आइडिया नहीं था कि मुझे किस तरीके से बनवाना है। तो मैंने सामने का भी गला काफ़ी छोटा है और इसे हम जीन्स वगैरह के साथ भी या लहंगे के साथ भी हम पहन सकते हैं।
तो ये मैंने अपना सेकंड जो मैंने टॉप बनवाया है इस तरीके का है ये, और इसके साथ भी काफ़ी सुंदर ये लगता है। और ये जो ब्लैक है ना, ये काफ़ी सारी साड़ियों के साथ मेरा मैच करता है, तो मैं इसे काफ़ी सारी साड़ियों के साथ पहनती हूँ। और इसमें तो ये बिल्कुल ऐसा लगता है कि जैसे इसी साड़ी के साथ का ये ब्लाउज़ है और मैंने ऐसे ही बनवाया है। तो और मैंने साथ में कुछ ज़्यादा ज्वेलरी वगैरह कुछ नहीं पहनी हुई है, मैंने सिर्फ इयरिंग डाले हुए हैं बड़े-बड़े, और उसी से काफ़ी अच्छा हमारा लुक आ रहा है। तो हम कुछ इस तरीके से भी ट्राई कर सकते हैं, कुछ नए और पुरानों को मिलाकर। और उसके बाद मैंने अपनी एक ये रेड कलर की साड़ी का यूज़ किया है, और यहाँ पे भी मैंने ये जो मेरे टॉप बनवाया है ये भी मेरा एक पुराना कपड़ा बचा हुआ था, तो मैंने कुछ बनवाने के लिए वो कपड़ा लेके आई थी और वो थोड़ा ज़्यादा आ गया था, तो ये कपड़ा मेरा बच गया था, तो मैंने उसी से ये टॉप बनवाया है। और ये थोड़ा सा मतलब छोटा है, ये क्रॉप टॉप जैसा है, तो उसे मैं इस अपनी रेड साड़ी में पहनती हूँ और बहुत ही अच्छा लुक इससे मुझे मिलता है।
देखा कि मैंने किस तरीके से अपनी पुरानी साड़ियों को रिस्टाइल किया है और नए टॉप के साथ, और ब्लाउज भी मैं इसी तरीके से पहनती हूँ कि कुछ नए कलर यूज़ करूँ और अपने जो हम बेसिक हम जो हम लोग हमेशा पहनते हैं उन कलर से थोड़ा सा हटके यूज़ करूँ तो हमारी साड़ियों का काफ़ी अच्छा हमारा लुक आता है और हमारी साड़ियाँ भी बहुत अच्छी लगती हैं और बिल्कुल नई जैसी लगने लगती हैं। तो वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट करिएगा, बताइएगा, ताकि मैं और भी इस तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लेकर आऊँ। और अभी मैं कुछ इसी तरह के वीडियोस आप लोगों के लिए ज़रूर लेकर आऊँगी। बीच बीच में मेरे रेसिपी इसके वीडियोस भी काफ़ी सारे अभी मैंने डाली नहीं है, उन्हें बना बना के बस रखा हुआ है, तो वो भी बीच बीच में आएंगे और कुछ इस तरीके के भी वीडियो आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी। तो चलिए लेती हूँ अब आपसे विदा, जल्दी मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.